हाई फ्रेंड मैं पूर्वा अप्लों का स्वायत करती हूँ M.P.Successors में और आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं मद्रप्रदेश बीकली सापता है करेंट अफेयर की सीरीज जो है 18 से 24 माई 2020 का और आज है 24 माई तो 18 से 24 माई 2020 तक यतने भी करेंट अफेयर बने तो अब लोग के पूरी वीडियो को आंते तक जरूर देखें चलिए फरस्ट कोशन क्या है तो इसमें फरस्ट कोशन है कि हाल ही में जारी भारत के रजिस्ट्रार जनरल के आकड़ों के अनुशर सबसे खराब सीचु मिर्थियूदर के सराज में है तो अभी हाली में एक र यहां पर हर एक हजार बच्चो के जनम पर 48 मोते हो जाती है ठीक है 40 울 लेंड में जो सिट्व मृत्यू दर है वो सबसे कम है यहां पर एक हजार बच्चो पर चार बच्चो की मृत्यू होती है यह जान पर इस ताइब को याद रखना है दोनों तो अब सेकंड कुशन पर आते हैं कि हाल ही में किस राज जन पाजुका पहल की सुरुआत की है तो आप लोगों को पता है कि मंत्रदेश से जो भी करेंट आफ्यर बनाया है विक का तो वह मैं पूर बता रही हूँ यह जो यह ज़्यादा इंपोरेंट इसलिए आपनों के लिए क्यों कि आगे आने वाले एक्जाम में आप लोग देखिंग के जिसमें भी मंत्रदेश करें पूछेगा जब तक भी एक्जाम होते हैं तो आप लोगों को पूरे इस मंत का 2020 के लिए पूरे 2020 का करेंड़ा फिर जाना बहुत जरूरी है चलिए सेकंड कॉशन देखते हैं तो हाल ही में किस राज्य ने चरण पादू का पहल की सुरुवात किया है यह जो चरण पादू बाहर मजदूरी कर रहे थे दिहारी मजदूरी तो वो लोग है ना जो ट्रेन से बसों से और पैदल चल कर आ रहे हैं दूसरे राज्यों से तो अगर उनलों के पास चपल बगएरा नहीं है तो यह मंत प्रदे सरकार ने चरण पादू का पहल की सुरूवात की है कि जो भी म कोशन बहुत ज़्यादा इंपोर्टेंट रहते हैं आगयाने वाले एक्जाम में आप लोग इसी टाइप के कोश्चन पेपर में देखेंगे ठीक हाली में मत प्रेस में सियासी जमीन पर चंबल एक्सप्रेस बे अब किस नाम से दोड़ेगा तो जो चंबल एक्सप्रेस ब बे की जगाय पर चंबल एक्सप्रेस बे के नाम से फिर से जो काम रुख गया था चंबल एक्सप्रेस काुसको फिर स्टार्ट कर दिया है ठीक है तो यह जो है यह चंबल एक्सप्रेस बे यह जो रास्ता है इस के माध्यम से क्या होगा कि मदप्रेस उत्तरप्रेस और राइस्तान के बीच जो मतलब कि सीधा बेफसाइक संपर्क बढ़ेगा इसलिए यह योजना भी बीच में मतलब यह जो काम अब 4 No.評価 है कि हाली में मतलिय प्रडेस के कि हाली में कि सहर को किछडा मुक्त सहरों की सूची में दूसरी वार 5 स्टार रीटिंग मिली है तो आपको पता है कि यह मतलि में से का ऑम यंदॉर सहर है में आपको देस का पर भारत स्ध पर्थमिस्तान पर है का काada मुक्त रेस सुची में और इसे एक बार रेटिंग मिल ऊप दूसरी बबर इन दौर को यह दूसरी बार फाइव स्टार रेटिंग मिली हुई है ठीक इस ताइप से इसका यह आंसर था आपका इन दौर ठीक अब फाइप नमर कुशन देखते हैं तो हाली में किस राजने जून तक प्रॉपर्टी खरीदी पर पांच प्रिस्त की छूट दी है तो किस अब ही में कहा है कि अगर आप प्रॉपर्टी वगरा खरीदे है तो उसमें पांच प्रिस्त की आपको छूट रहेगी ठीक है जून महा तक अगर आप खरीदे हैं हाली में किस राजने नौवी और ग्यारवी के विध्यारती को सप्लीमेंटी पर एक्षाओं में जनरल प्रमोशन दिया है तो अभी हाली में मत्यप्रदेश सरकान ने नौवी और ग्यारवी के विध्यारती उनको सप्लीमेंटी पर एक्षाओं में जनरल प्रमोशन दिया ह सब्सक्राइब कर दिया जाएगा इसी प्रकार दस भी की भी स्टूडेंट है उनको डायरेक्ट प्रमोट कर दिया है उनके जो एक्जाम रह गए थे आप वो एक्जाम नहीं होंगे इस केबल बारवी के होंगे तो इस टाइब से यह इस कोश्यन का अंधर तब सेविंग निर्मान के कारियों में नोंने मतलब के प्रारंब किया था और इन्होंने बहुत ज़्यादा से बनवाए थे प्रतिमा तो इन्होंने क्या किया था शिविंग निर्मान करवाए थे बहुत ज़्यादा और इसी कारण से जो सिविंग निर्मान के कारे की कारण इनका गिनीज वकौब रिकॉर्ड में इनका नाम दर्ज हुआ था तो इसलिए इनका नाम फीमा से और यह मंध्य तो इनका जो विख्यात संत जो थे दद्दा जी जो वो थे मध्य प्रदेश के कटनी जिले से संबंदे तो ये भी कॉस्चन मतलब इंपोर्टेंट है अब आजाता है एफ नमर कॉस्चन तो हाली में किस राजी ने फैसला लिया है कि कोरोना संकट में राजी के सभी नीजी स्कूल सिर्फ ट्यूशन फीस ही लेंगे भूनहीं लेंगे बड़ों से ही जई दी वहां सेवा और इसमें महिलाय आधा है, कई टाइम पर नहीं आता है तो यह जो मत्रप्रदेश के जो मतलब के यह दीदी भाहन सेवा मध्य पर आजाएगी तो इस टाइप से मत्रप्रदेश राज ने शुरू किया और यह जो है यह मत्रप्रदेश के जाब हुआ यह आप याद रखें क्योंकि यह भी है यह मंत्य प्रदेश के जो जहाबुआ डिस्ट्रिक है वहां पर यह सुरू हुआ है तो यह इतना आपको याद रखना है अब आ जाते हैं नेक्स्ट कोशन पर तो जो टैंथ नमर कोशन है वो है कि हाल ही में मंत्य प्रदेश के मुख्य मंत्री सिवराज सिंग चौहान ने क आपको पता होना चाहिए कि अभी जो 22 माई को मुख्य मंत्री सिवराज सिंग चौहान ने एक अभियान सुरू किया है अभियान का एलान किया है तो वह कौन साथ हो है स्रम सिद्धी अभियान यहां पर ठीक है तो इसके तहत क्या होगा कि मंत्रप्रदेश में जो स्रम सिद कर रहे थे तो अब अपने अपने मतलब अपने मतलब अब देश में वापस आ गए हैं तो अब मंतलब कर दो क्या होगा कि उन्हों को क्या होगा कि उनका घर घर जाकर सर्व भी होगा हर घर में कितने लोग हैं और कौन-कौन मज़दूरी करने के लाइक है 18 साल से जागा है और उनका जौब कार्ड बगएरा बनाया जाएगा इसमें इनका कार्ड नहीं उनको कार्ड बनवाया जाएगा और उनका पूरा सर्वे होगा और फिर उसके तहट इनलों को रोजगार जाएगा जिसके काम के हिसाब से उसको जौब दी जाएगी और जो पड़े लिके नहीं है तो उन लोग है हर ब्यक्ति को हर कर is ब्यक्ति को हर गर में एक नहीं को रोजगार जरूर मिले और इस ताइब से नहीं ज़ने मिन्य संखिर घृषा में मर्भभयदेश के कीजले में सद्लीच सुरू हो गया है आっぱ पता है कम्यूंटी स्पूडिच क्या है कि यह है कि जो समूझ है यह समूझ में 20 माद्रप्वरदेश के कम्यूंटी स्पूडिDG jzone इन दीया व्हाहां को पता है कि कोरोना की जो ठाड स्टेज है इन्दाव्स के सुरू हो गई है ठीक है तो इसलिए कम्यूंटि सब्सक्राइब अर्ण बहुत ज़ादा साफ़्दानी रखनी ठीक है कोरोना वाइरस के जो संक्रमार्ट की तीसरी स्टेज शुरू हो गई है उसने प्रविश्कर ल संक्रमन का पता नहीं चलता है कि मतलब हो गया है कि नहीं हुआ है और लोग को लगता है मुझे नहीं है लेकिन फिर यूनको निकालाता है ठीक है तो इस प्रकार से यह जो कम्यूनिटी स्पेडिंग है यह इन दौर दिले में सुरू एस टाइप से यह मद्धर प्रदेश के तो करेंट अफियर थी आपकी बीकली करेंट अफियर 18-24 माई 2020 के तो वो सारे मैंने बता दी है तो आप लोग को वीडियो कैसे लगी प्लीज कोमेंट बॉक्स में बताएं और जो लोग पहली बार चैनल पर जुड़े हैं वो लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लें थैंक्स अजयर झिन vagy लोग झाल जब三 मेंग बताए दो नहीं वोगज़े हैं झाल भार जी मैंस ब्लीज करेंट।